and welcome to this video today we will be discussing about some of the important questions on the course code BEGE 142 that is understanding drama और इसके बारे में हम लोग discuss करेंगे कुछ questions कैसे type के आ सकते हैं तो let's start यह आपका 100 marks का paper होगा और 6 unit 6 credit code का यह paper होगा ठीक है तो यह अभी हम लोग देखेंगे कि जैसे write short notes in about 200 words each तो paper का कुछ ऐसे questions आ सकता है जैसे Greek tragedy हुआ Greek theatre हुआ ठीक है फिर tragedy हुआ ठीक है बेगिए पाड़न tragedy है Greek theater हुआ tragedy हुआ types of tragedy हुआ ठीक है types of comedy हुआ ठीक है जैसे fars हुआ वो सब चीज का है फिर tragedy types of tragedy क्या है तो उसके बारे में किसी ने पूछाता कि types of tragedy क्या है इसके बार में ब्लॉक 1 में भी discuss करूँगा ठीक है ठीक है types of tragedy में आप कैसे करके याद करोगे पहले तो आप tragedy का थोड़ा से introduction दोगे जादा नहीं थोड़ा से introduction दोगे और उसके बार types of tragedy का जो भी है उसको point हिसाब से पता होगे ठीक है जो उसके बारे में हम लोग questions discuss करेंगे पहले हम लोग यहाँ पर जो questions है उसके बारे हम लोग discuss कर लेते हैं Greek theatre अब हम लोग एक चीज़ पहले हमें cover view दे देते हैं Greeks ऐसे इंसान थे मतलब ऐसे type of बहुल सकते हो जैसे British England हम लोग जैसे English पढ़ते हैं ठीक है Greeks were the people who who were the pioneers of many things ठीक है चाहे वो arithmetic देख लीजिए यह theater देख लीजिए यह English arts mathematics science बहुत साड़ा चीज में Greek were one of the most earliest civilizations जो मतलब बहुत अच्छे से वो चीज़ को करते थे Greek theater में बहुत साड़ा plays है जैसे Edipus Rex हुआ ठीक है Sophocles हुआ उसमें बहुत साड़े जो theater में जो नाम है यह सब चीज़ को देख लीजेगा Greek theater बहुत ही important है आपके लिए इसलिए Greek theater के बारे में आपको बताना है ठीक है कैसे करके Greek theater Athens चो वो चीज़ देख लीजेगा क्या है ठीक है इसके बारे में हम लोग block one में भी और अच्छे से discuss करेंगे further on मैं just इसका key points कुछ थोड़ा थोड़ा बताया इसके बारे में जब हम लोग book का जब analysis करेंगे तब हम लोग और discuss करेंगे three unities three unities क्या है Aristotle का three unities था उसके बारे में यह बताया गिया जैसे time और place हम लोग पढ़े थे time place setting ठीक है तो यह आपका Aristotle का जो poetics था जो work था ठीक है वो tragedy के उपर में था और Aristotle का जो poetics था उसी के बारे में यह बताया गिया है three unities ठीक है अब यह कुछ key points थे इसको हम लोग और detail में हम लोग book में पढ़ेंगे जब block one करेंगे तब ठीक है section B में क्या question है explain with reference to the context in about 300 words each अब जब RTC type of questions आ भी सकता है ने तो cactus के भी आ सकता है बहुत साल टाइप of questions होगे हम लोग इसके बाद जब questions देखेंगे आपका तो हम लोग जरूर देखेंगे और यहाँ पर जो 10 marks का जो question है इसमें शायद four five six questions भी हो सकता है जैसे आप बहुत साड़ा है types of tragedy बोल सकता है बहुत साड़ा question block one में से कुछ दे सकता है ठीक है let's go on to section B जैसे explain with reference to the context in about 300 words each अब यहाँ पर जो first question है Chris Chris I did it for you it was chance and I took it for you I am 61 years old when would I have another chance to make something for you ठीक है अब यह वाला देखेगा यह आपका context के बारे में बताया गया है यह एक line उठा दिया गया है आप जब भी कड़ोगे इसको इसका जो particular play है ठीक है चाहे वो halfway house हो या आपका trial of gridon किमाती हो या कोई भी चीज में है आप इसको ब आप लोग के लिए task होगा कि अगर आप यह खोज के देखो कि यह कौन सा context में दिया गया है ठीक है क्योंकि reference to context अभी से practice करना है by chance अगर आ गया paper में तो आप लोग के लिए यह बहुत important होगा अगर आप लोग दो दिन के अंदर में from the date of the video अगर दो दिन के अंदर में यह आपका reference to context कौन से text में लिया गया है आप लोग नहीं बता पाए तो में comment section में यह में यह बता दूंगा ठीक है that is your task number two क्या है the object of his existence is dot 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 as if dot dot he were there only to fill in the gaps in the lives of others whatever other people accept of him or in whichever way they think they can use him अगर आप देखोगे यह 300 words का है 300 words को कैसे करना है पहले introduction दीजेगा कि कहां से लिया गया है ठीक है then you will write about the writer then you will talk about the context कहां से लिया गया है और उसके बाद आप यह line में जो है उसके बार में आप बताओ कि इसके बाद last में conclusion दे सकते हो कि इसके बार में क्या आप समझ पाए ठीक है फिर three क्या है with the British we have been losers all the way yes but this in a new era this is a new war we have bled for you we have fought the wars for you against the Germans, Japanese, Italians ठीक है यह three reference to context question है तो मैं यह इसलिए task दे रहा हूं आप लोग को कि यह कौन से context से लिया गया है यह मेरे को आप बताईए क्योंकि जब हम लोग block one करेंगे उससे पहले ही मैं आप लोग को बता दूगा मैं one or two days के अंदर में ही मैं आप लोग को बता दूगा कि यह concert context है आप लोग के लिए task होगा यह कहां से लिया गया यह बताने के लिए ठीक है ताकि आप लोग भी ऐसा type के questions को थोड़ा practice करें ठीक है अगर RTC आया तो फिर दिक्कत हो जागा कि यह direct question नहीं होता है यह आपका घुमा की question होता है अब section C में क्या है answer the following questions in about 800 words each यह 500 to 600 words का range में हो सकता है ठीक है question question और यह आपका 15 marks का यहाँ पर दिया गया है यहाँ पर वहाँ पर 20 marks का range में हो सकता है ठीक है तो ऐसा type का range होगा 15 marks का दिया हुआ है वहाँ 500 to 600 words around 20 words तो discuss the theme of social responsibility in the play All My Sons ठीक है different types of theme of responsibility है जैसे यहाँ पर theme of responsibility है फिर अगर आप देखोगे halfway house में theme of marriage है बहुत साड़ा theme से आप जरूर से पढ़ लीजेगा एक चीज मैं पताता हूँ बहुत important है आप लोग के लिए अगर आप अच्छा score करना चाते हैं तो apart from summary आप subcontext को भी बहुत अच्छे तरीके से ठीक है तो मैं analysis करने से पहले यह समझाने से पहले यह बहुत important जीज बता देता हूँ किसे suppose critical approach पूछ सकता है critical review पूछ सकता है फिर colonialism और imperialism के बारे में पूछ सकता है ठीक है बहुत सारे questions है हम लोग जब देखेंगे फिर two का क्या है how does the mao mao struggle get reflected in the play the trial of didn't की माती discuss ठीक है इ पहले writers के बारे में आप बताओगे उसके बाद writer को समझा के आप उसके बारे में अगर कोई adaptation है या translation किया गया है तो उसके बारे में भी आप लिखोगे ठीक है अब mao struggle क्या है इसके बारे में आपको बताना है वह जो freedom struggle था ठीक है जो डीडन किमाटी जो आपका African जो freedom fighter था उसके बारे में यह बताया गया कैसे करके उसको जो event है आप देखेगा mao struggle और broad events को जरूर देख लिजेगा यह बहुत important है चार्ड movements होते हैं उसके बारे में यह जरूर से देख लिजेगा ठीक है और यह चीज़ भी है कैसे करके Shaw McKenzie कैसे करके उसको convince करने चाता है मतलब जो जो डिडन की माती है उसको कैसे करके convince करने कोशिश कर रहा है इसके बारे में भी आप देख ली जगा है यह key point है इस drama के लिए ठीक है how is the character of Chris contrary to that of his father in all my sons अगर आप देखोगे यहां पर तो यहां पर Chris दिया हुआ है ठीक है उपर में यहां आपको hint दे दिया अब आप बताओ कहां से यह लिया गया है तो बहुत सरे time में आपको पता चल जाता है कि कहां से लिया गया है यह all my contrary to that of his father in all my sons तो Chris का contrary कैसे character है इस कि दोनों का character कैसे different है उसके बारे में यहां पर लिखना है ठीक है फिर comment on the clash of different perspectives in halfway house halfway house में एक कितना different perspectives है इसके बारे में बताना है तो आप यह बता सकते हो कि marriage के उपर में जो struggle है ठीक है आपका महिंदरनात और साबितरी के बीच में फिर families कैसे गर के बिखडते है जब उन का जो faith है कैसे करके वो change हो जाता है ठीक है after so many problems that they face just because उन लोग का एक financial condition ठीक नहीं होता इसी लिए तो इसके बारे में आपको बताना है ठीक है तो आज का वीडियो इतना तक ही था मैं और भी वीडियो लाओंगा और यह जस्ट एक टाइप of questions था मैं थोड़ा overview देने का को जीजेगा so that is it thank you so much take care